हाँ जी गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope सभी बढ़िया होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे। तो गाइस ये x ray course की सीरीज चल रही है जिसका ये पार्ट नंबर है 115 एंड आज का टॉपिक रहने वाला है what are the main ways to control radiation exposure। अपन एक radiation exposure को किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं, बेसिक से फैक्टर्स होने वाले हैं गाइस, वो आप इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलिए गाइस, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के टॉपिक को अपन स्टार्ट करते हैं। Radiation is a very harmful to biological tissue, but after taking a few radiation safety measures public health is accounted। तो ये देखो गाइस कि अगर बात की जाए रेडिएशन एक ऐसे कह सकते हैं हार्मफुल रहेगी कोई भी बॉडी के लिए, बट आप क्या करते हैं रिस्क वर्सेस बेनिफिट फैक्टर को हमेशा आप यहाँ एंटरटेन करते हैं, फिर मीन्स यहाँ यूज़ करते हैं ताकि कोई भी पेशेंट है उसकी डेथ ना हो पाए या फिर उसको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स ना हो पाए। एक पर्सन है गाइस, उसको अगर कैंसर स्टार्टिंग स्टेज में अगर पता लग रहा है रेडिएशन के थ्रू, तो उसकी लाइफ को सेव किया जा रहा है ना। हो सकता है कि अब तक वो कैंसर उसके डेथ का कारण बने या कोई भी इन्फेक्शन हो गया वो उसकी डेथ का कारण बने, उससे पहले आप उसको डायग्नोज करते हैं। मीन्स सिंपल सा फंडा है, रिस्क वर्सेज बेनिफिट फैक्टर को यहाँ एंटरटेन किया गया। यहाँ कुछ ऐसे मेथड्स की बात करेंगे, कुछ वेज की बात करेंगे जिनसे आप radiation exposure को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट है कि proper radiation safety training and education। अगर गाइज एक आप रेडियोलॉजी स्टूडेंट हो या फिर आप कह सकता हूँ एक टेक्नीशियन हो भी, हो सकता है एक स्टूडेंट भी देख रहा हो, टेक्नीशियन भी देख रहा हो, तो आपको थ्योरी, मैं कह सकता हूँ आपको थ्योरी मीन जो radiation safety जो अपना जो बुकलेट है, जो अपनी चैप्टर था, वो चैप्टर आपको कवर करना है। कुछ कुछ ऐसे कोर्स में वो पूरा अपना चैप्टर था, कई जगह क्या था चैप्टर नहीं था, पूरा उसका स्ट्रक्चर था। तो ये चीज़ आपको चेक करनी होगी गाइज। Then अगर बात की जाए तो ये आपको प्रॉपर ट्रेनिंग मिल रही है कि नहीं। आप एक हॉस्पिटल में जा रहे हो ट्रेनिंग के लिए, इंटर्न्स के लिए, तो वहाँ आपको चीज़ें बताई जा रही है कि नहीं। अगर वहाँ नहीं बताई जा रही तो आप वहाँ उनसे पूछ सकते हो कि सर ये चीज़ें कैसी होती है, कैसे सेफ्टी रहती है। इसके साथ साथ बहुत सारे ना ऐसे radiation safety प्रोग्राम्स होते हैं, सेमिनार वेबिनार होते हैं, वो अगर आप ज्वाइन करोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। Then कह रहा है कि सेकंड कंसेप्ट, अपने को रेडिएशन का टाइमिंग रिड्यूस करना है, रिड्यूस the exposure timing. अगर कह सकता हूँ गाइस कि मैं अपर मेरा 1-2 सेकंड 5 सेकंड एक्सपोजर में मेरा काम चल रहा है तो मैं 10 सेकंड का एक्सपोज क्यों दूंगा। मीन्स कम से कम टाइम में, अलारा को पड़ा होगा ना, कम से कम टाइम में, है ना गाइस। एंड then कह रहे हैं कि by increasing the distance between the radiation and source and using proper shielding। तो यहाँ देखो अलारा को यहाँ कवर किया गया। अलारा का सिंपल कंसेप्ट क्या है, कम से कम टाइम में proper shielding with full distance। तो ये कंसेप्ट अपने को देखने को मिलेगा। और उसके साथ साथ अगर बात करें अलारा के साथ साथ अपने को जो भी रेडिएशन डोज दे रहे हैं आप उसको मॉनिटर करना सबसे इंपॉर्टेंट रहता है गाइस, ठीक है। Then अगर बात की जाए तो ये बेसिक से ऐसे कंसेप्ट है जिनसे आप radiation exposure डोज को कंट्रोल कर सकते हैं। Then अगर बात की जाए तो radiation dose is not like absorb। अगर एक रेडिएशन डोज है ना वो हमेशा एक जैसी नहीं होती, हो सकता है कोई अब्जॉर्ब हो, कोई इक्विवेलेंट हो, कोई इफेक्टिव हो। तो ये चीज़ें अपने को पता होना चाहिए गाइस कि किस लेवल पर रेडिएशन को आप कंट्रोल कर रहे हैं। कहीं आप तो इफेक्टिव डोज को आप कंट्रोल करने में लग गई, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए गाइस, ठीक है। तो इसके लिए मैंने पुरानी वीडियो अगर आप चेक करोगे तो आपको वो चीज़ें वहाँ से कवर हो जाएगी। तो I hope आपकी आज की इस वीडियो में इतना गाइस, आपको ये चीज़ें समझ आ गई होगी। तो अभी मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Okay, thank you friends, have a nice day.